बहुत लोग 2023 तक भी भाई यह सोचते कि अगर CNG पर गाड़ी चलाएंगे तो भाई हमारी बेश्टी हो जाएगी मला अपनी रेस्पेक्ट से उस चीज को जोड़ता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए क्यों कि या CNG बस एक फ्यूल है जिससे हमारी गाड़ी चलती है और उस चीज को रेस्पेक्ट से जोड़ना फिर बहुती बड़ी बेवकूफी कहीं नहीं लगती है भाई अगर सस्ते में आपका काम हो रहा है तो यह तो अच्छी बात है ना भाई यह समझदारी वाली बात है अगर आप कोई बेश्टी वाला गाम और इस गाड़ी को देखके वागे में आपकी थोट चेंज होड़े कि भाई गाड़ी को लेके स्पेसिफिकली आज हम देखने आपकी ग्रैंड विटारा इसमें आपको ऊपर डियारल मिलते नीच अपना प्र हैड्लम्प देखने के लिए मिल ज लगते अईसे ब्लै के लो लेकिन नहीं इस कलरी यह लग रहें ब्लैग ग्रोम में लेकिन है नहीं बागि अगर नीचे की बात करें एक तरहे तरह के आपर दाप रेखने कर अंगर अदे निकले मिलता है दैधा के विर कांडु आपि जटनी पी गाडियन आती है और पीछे वगेरा से एक बार लुक के मामले में तो गाड़ी ने तहल का मचा रखा है मार्केट में पूरी तरह से हैं आपर CNG और लगी तो अब गाड़ी में चार चांद लग चुके हैं यह 15-16 लाग की गाड़ी है बिल्कुल प्रीमियम आप इसे कह सकते हो माला प्रीमियम सेगमेंट में भी CNG कंपनीज देने लगए यह बहुत ही अच्छी बात है और अब तो इस गाड़ी में आपको देखने के लिए तो खरीद नहीं अगर किसी को भी है तो आपकी कहीं नहीं काफी जाधा कम हो जाएगी पैट्रोल डीजल गाड़ी लेने से अच्छा आप इसे लेलो वह बेटर रहेगा ठीक है यहां पर आपको की लिशन इंटरिस गाड़ी में ओफर कर जाते है डेल्टा वीरिंट में और जैसे आपस का दोर उपन गरते हैं आपर आपको डूल टो जाता है बागी स्पीकर वगर के अंदर चलके बात करें हैं आपर देखो पहले आपको हाइड एजस्मेंट भी सीट में देखने के लिए मिल जा रही है तो यह तो मुझे बहुत ही जादा नेसेसरी फीचर लगता है तो हर गाड़ी में डालना चाहिए लेकिन बहुत ही बा सब्सक्राइब करें हैं आपको अपना फ्यूल का यहां पर लिवर देखने कर सकते हो और कहीन अगेन के यहां पर होने से न काफी ज्यादा प्रैक्टिकल भी यह बन जाते हैं मला बहुत ही आराम सा आप इने एकसेस कर सकते हो एक बार आपको भाई दिखाता हूं किस तरह स आपर cng का system दे रखता है जैसे आप आप देखते हो पैट्रोल का अलग है और cng का लग है दोनों यही पर डेलेंगे ठीक है तो यह बड़ी सही चीज दे रखें बाहर निया है आपर आपको sensor भी देखने करें मिलता है और इतने रुपए आप दोगे इस गाड़ी के तो आ लेकिन बागी प्रैक्टिकल चीज है किस तरह की आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलने वाली है देखो पहले इसके वाई एम इडियों कर लेता है पुस्टाट बटन को दो बार दबाकर और मिलते हैं बागी हर एक चीज के बारे में बात करने वाला है इसमें आपके चीज में आपको दो वेरेंट मिलते हैं डेल्टा और अपना जीटा डेल्टा बाई बेस वेरेंट आज हम डेल्टा देख रहे हैं हाँ पर आपको मिल्टी मीडिया के कंट्रोल देखने के लिए बागी स्टेरिंग के अगर बात करें काफी हद तक आपका वही लगता है जो मारुति सुजगी में चलता आ रहा है नीचे हां पर आपको बाई को के कंट्रोल देखने के लिए अगर देटेल में बात करें तो आपको डिजिटल में नहीं मिलती बस बीच में चोटा सा पाट है आप डिजिटल में मिलता बाकि आपका और प्यम में मिटर स्पीड़ में अलग अलग देखने के लिए जाते हैं डिजिटल नहीं मिलते हैं ठीक है तो ये एक शांदार चीज़ देखो C&G वेगरा कितनी यहां पर बची है सब चीज आपको दिखाएगा सारी चीज़े इस मीटर में अप डिजिटल में देख सकते हो C&G कितना है पेट्रूल कितना ह सबी चीज़ आपको शो करेंगी और यहां पर आपको इसमें भाई साथ इंच का मुजिक सिस्टम देखने के लिए जिसमें आपको फ्रेंट में और रियर में भी दोनों ही जगा स्पीकर देखने के लिए मिलते हैं टच रसपॉन्स अगरा काफी शांदार है क्रोम की लुक अब यहां पर नहीं है और काफी अच्छे से आपर देखो काम भी कर रहा तो यह बढ़हा चीज बन जाती है बागी इसमें आपको बाई स्मार्ट प्ले प्रो भी देखने के लिए मिलता है यह एक और बढ़हा चीज है बाई सेकंड मोडल में ही आपको डेल्टा में सभी चीज मिल रहा है अटोमेटिक एसी क्रूज कंट्रोल जैसे सारी फीचर मिल रहा है यहां से आप इसका भाई ट्रेक्शन ओन और ऑफ कर सकते हो और यहां पर आपको नीचे आपको इसमें टलफॉर्ट शोकेट और साथ में क्विस भी पोल्ट भी देखने के लिए मिलता है बहुत अच्छा देखने में लग रहा है और नीचे आपर आपको बहुत अच्छी तरह से प्लेश्ट है यहाँ पर आपको लाइट भी दो देखने के मिलेगा तो यह चीज बन जाती है यहाँ पर इधर की साइड भी देखो आपको बाई वैनेटे मिर देखने के मिल रहा है आप भी और आपकी मैडम भी दो नहीं अपना चेहरा राम से देख आपको बाई यहाँ पर नीचे देखो आपको बाई एक यसब पोर्ट भी देखने के मिल रहा है और स्पेस आपको बाई दिखी रहा होगा है यहाँ पर कितना देखने के लिए मिल जा रहा है तो अच्छी तरह से और सीट आगे वाली काफी पीछे और रखें तब भी यहाँ पर स्पेस मिल रहा है दोनों साइड यहाँ पर देखो लाइट भी पीछे देखने के लिए मिल रही है और इधर की साइड यहाँ पर आपको बाई आमरेस्ट भी ओफर करा जा रहा है तो तीक है और जैसे देखो है आपको दिख रहा होगा दो इसमें कप होलडर भी देखने के लिए मिल रहे है और जो हुक की बें बात कर रहा था वो इस तरह का यहाँ पर अटक जाता है तो वह खुलता नहीं है जाला गिरेगा नहीं बिल्कुल भी वैसे भी नहीं गिरता में ओफर करा जा रहा है पीछे आपको वाइपर नहीं मिलता लेकिन डिफोगर वगयरा सभी चीज मिल जाती है यह एक सवाल है आप सभी से कोमेंट सेक्शन में जरू बताना कि इसकी लुक सही में रेंजर ओवर जैसी लगती है पीछे से यार नहीं लाइट वगरा यहाँ यहाँ पर आपको LED टेल लाइट देखने क्लिए मिल जाता है और ग्रैंड विटा रहा है यहाँ पर आपको अच्छा बड़ा सा लिखावे मिल जाता है और जैसी में इसका बूट स्पेस ओपन करते हैं तो असली बात तो देखो बूट में इसके राज़ चुपा पड़ा कितनी अच्छी यहाँ पर fit and finish देखने के लिए मिलता है इधर की साइट आपको 12W socket मिल रहा है बूट में और यहाँ पर एक लैंप भी देखने के लिए मिल जा रहा है इधर की सेट आपको एक खुक मिल जाता है बागी असली चीज यहाँ पर है बहुत ही अच्छी तरह से ह यहाँ पर दिखती भी नहीं है बड़ी गाड़ी में यही फायदा है कि आपको boot space भी मिल जाता है जो कि आपको छोटी गाड़ी में कहीं है कि आपको compromise करना पड़ता है बागी engine का आपको पता हुग आपका 1500 CZ engine देखने में मिल जाता है और यहाँ पर आपको tool kit वगरा देखने के मिलें तो बहुत ही अच्छी बात बन जाते हैं अगर ओनोर की मत की बात करें तो बाइब 15 लाग के अंदर अंदर आपको यह गाड़ी पढ़ जाएगी तो एक अच्छा सोधा कहीं ना कहीं बन जाता है उन लोगों के लिए जिनकों अच्छी गाड़ी चीए लेकि कि अच्छी बात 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 झाल कि लोगों सोधान क리ृषा के यह जाग को कि लिएी जातर करेंद आपकों तो धिया उन्यारा सजा विता है, अगर बनाशे की पानल जाता लाग़ी तो आपकोंदों धिनकों क्सा बाता है खगए खिग जाता है उन्मर के बमान के भ माते खर